तो आज मैं जो लास्ट फाइव डेज़ बचे हैं उसकी स्ट्रेटजी आपको बता रहा हूँ कि इन पाँच दिनों में आपने कैसे स्मार्ट वर्क करना है। तो लास्ट तक देखिए इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला टिप्स है फील रिलैक्स एंड हैप्पी। आपने इन पाँच दिनों के अंदर कोई भी एक्स्ट्रा बर्डन नहीं लेना है और जो लास्ट के तीन दिन है उसमें तो आपने कुछ पढ़ना ही नहीं है। आपके सिर्फ ये तीन दिन मांग रहा हूँ लास्ट के। आपने लास्ट के तीन दिन में कुछ मतलब आप प्रैक्टिस भी नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है। आप तीन दिन में क्या उखाड़ लोगे? सीबीएसई NET का जो पैटर्न है इतना वाइड है कि तीन साल भी कम है। आप तीन दिन में क्या कर लोगे? तीन दिन में आप कितना रिवाइज कर लोगे? तीन दिन में आप कितनी प्रैक्टिस कर लोगे? अगर आपने पूरे साल पढ़ा है तो लास्ट के अगर आप तीन महीने भी नहीं पढ़ोगे फिर भी आप NET J R F easily crack कर सकते। ये रिसर्च के द्वारा प्रूव हुआ है। अमेरिका के एक रिसर्च स्कॉलर है टी ओ ब्राइन, इन्होंने एक रिसर्च की थी कि एग्जाम का जो फियर है उससे कैसे बाहर निकला जाए। आखिर क्यों लोग पूरे साल पढ़ते हैं, पिछले काफ़ी तीन तीन चार चार साल से एक एग्ज़ाम के लिए पढ़ रहे हैं और वो एग्ज़ाम एक महीने में क्रैक हो, हो सकता था, सिर्फ एक महीने में, लेकिन लोगों से तीन साल में भी क्रैक नहीं कर पा रहे हैं उसको। तो उसका क्या कारण है? उसका कारण है स्ट्रेटजी का ना होना और एग्ज़ाम के लास्ट दिनों में जो लास्ट पाँच या दस दिन होते हैं उसमें एक्स्ट्रा बर्डन लेना। एक्स्ट्रा बर्डन लेने के कारण क्या होता है, जो पिछला पढ़ा होता है वो भी सारा वॉश हो जाता है या फिर होच पोच हो जाता है। और जब एग्ज़ाम में बैठते हैं तो उनको लगता है इसके आंसर सारे ही हो सकते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण है ओवर बर्डन या फिर एक्स्ट्रा जो एफर्ट मारते हैं हम लास्ट के दिनों में। टिप्स नंबर दो है डेली रूटीन को आपने इस जो टाइम पीरियड में है बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। आप क्या करते हो, नॉर्मली आप रात को 11 बजे सो जाते हो और सुबह 8 बजे उठते हो नॉर्मली। लेकिन एग्जाम से चार पाँच दिन पहले आप क्या करना शुरू कर देते हो, रात को आपने 12 बजे सोना है और सुबेरे 4 बजे उठना है और 4 बजे के बाद पढ़ना शुरू कर दिया। उससे क्या होगा, आपका जो सालों से चला आ रहा रूटीन है वो आपका बिगड़ जाएगा और आपका जो आ, सेंस है, आपकी जो सेंस है, आपका जो काफ़ी टाइम से रूटीन बनाया है वो डिस्टर्ब हो जाएगा और आपकी जो कैप्चरिंग पावर है वो बहुत ढीली पड़ जाएगी।
नेक्स्ट टिप्स वो है गुड स्लीप। आपने अच्छी नींद लेनी है। आपने महसूस किया होगा जिस दिन आपकी नींद अच्छी होती है, आपने आपकी नींद पूरी होती है, आपको अच्छी नींद आई होती है, उस दिन जब आप सुबह उठते हो तो आप फ्रेश फील करते हो। आपको जो चीज़ें आपने बहुत सालों पहले पढ़ी होगी, थोड़ा सा आपको हिंट मिलता है, आपको एकदम याद आ जाती है, अच्छा ये तो ये था। और कई बार क्या होता है, आपकी नींद ही पूरी नहीं होती है, आपने कोई स्टोरी सुनी है, आप आपने कोशिश करना है, आपने इसको अपने लाइफ के साथ रिलेट करना है, आप किसी को स्टोरी सुनाते हो, आपको उसके करेक्टर ही याद ही नहीं आते कि अच्छा कौन था कौन था, याद ही नहीं आएगा। इसका कारण क्या होता है, आपकी नींद पूरी नहीं हुई होती है, ठीक है। तो आपने नींद का इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, इस टाइम पीरियड में आपकी नींद पूरी होनी चाहिए। अगला आपके लिए टिप्स है फूड, खाना। आप किस तरीके का खाना खाते हो, आप जो रूटीन में खाना खाते हो वही खाना खाएं, हल्का खाना खाएं, क्योंकि अगर आपने भारी खाना खा लिया ना तो आपको क्या जमाइयाँ ही लगती रहेगी, आपको मतलब नींद सी आने लगेगी, ठीक है। और आपका जो माइंड है वो फ्रेश नहीं हो पाएगा और आपका माइंड एक्टिवेट होने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। टिप्स नंबर फाइव, फियर, डर। डर से आपको थोड़ी बहुत निजात पा लेनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको डर रहेगा ना तो आपको, आप जो सही भी कर रहे होंगे वो गलत करेंगे। मेरे साथ ऐसा हुआ है, मैंने एक एमफिल का एंट्रेंस का पेपर दिया था और मुझे डर था, मुझे यही डर था कहीं मैं अपना रोल नंबर गलत फिल ना कर दूं। मैंने बहुत ही ध्यान से उसको फिल करने की कोशिश की, मैच करके भरने की कोशिश की, फिर भी मैंने गलत कर लिया। फिर मैंने एनालाइज किया कि इतना मैं डर गया था कि कहीं मैं गलत ना इसको भर लूं, उसके बावजूद भी गलत भर लिया। उसका कारण क्या था? उसका कारण था एक्स्ट्रा उसके ऊपर मैंने फोकस कर दिया था और माइंड को अपने रिलीज नहीं होने दिया था। तो आपने डर से बिल्कुल अलग रहना है और जब भी आप पेपर शुरू करो तो तीन बार लंबी साँसें जरूर ले ले, बिल्कुल फील आपने गुड करना है। नेक्स्ट आपके लिए टिप्स है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। और टाइम मैनेजमेंट कहाँ से आएगी, मैं इतने टाइम से बोल रहा हूँ आपको कि आपने क्या करना है, प्रैक्टिस करना है लास्ट के एक महीने के अंदर, और एक महीने में ही वो आप टाइम मैनेज, मैनेजमेंट को कवर कर सकते हैं। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करो, 50 जो आपके क्वेश्चन है उसको 45 मिनट के अंदर कंप्लीट करने की कोशिश करो, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप एग्जामिनेशन में करोगे, ठीक है। तो टाइम मैनेजमेंट से क्या होगा, कि आपके जो लास्ट में बच जाते हैं ना 10-15 क्वेश्चन, मैक्सिमम लोगों के मुझे जो रिव्यू आए थे कि सर हमारा तो क्वेश्चन ही कंप्लीट नहीं हो पाया, 35 ही अटेम्प्ट हुए, बाकी तो हमने ऐसे ही गोल कर लिया। वो कारण क्या है? वो कारण है आप टाइम मैनेजमेंट में क्या हो, बहुत ही ज़्यादा वीक हो, क्योंकि आपने प्रैक्टिस नहीं की है। तो आपने क्या करना है, प्रैक्टिस कर लेनी है, भले ही एक दो बार करनी है, बिल्कुल एग्जामिनेशन हॉल की तरह माहौल में आपने करना है और पूरा 45 मिनट के अंदर कवर करना है, क्योंकि वहाँ पे भी आपको इतना ही टाइम मिलेगा। आप 60 मिनट मान के मत चलो। टिप्स नंबर सेवन और most important, activate your mind. आपका जो माइंड है उसे एक्टिवेट करने की कोशिश करो। अब इसका क्या मतलब है दोस्तों, जब हम एग्जामिनेशन में जाते हैं तो सबसे पहले क्या होता है, हमारा माइंड क्या होता है, डल होता है। हम जो कुछ भी पढ़ते हैं हमें एकदम से समझ नहीं आता, हम उसको कैच नहीं कर पाते, हमें दो दो तीन तीन बार एक ही क्वेश्चन पढ़ना पड़ता है तब जाके हम कैच करते हैं। उसमें होता क्या है, पहले के कम से कम पंद्रह से बीस मिनट में जो हमें पंद्रह क्वेश्चन करने थे उसमें हम पांच ही क्वेश्चन कर पाते हैं, क्योंकि हमारा माइंड एक्टिवेट नहीं था। तो हम माइंड को एक्टिवेट कैसे करें दोस्तों? आपके पास एग्जामिनेशन हॉल के बाहर भी तो काफ़ी टाइम होता है, आप एक या डेढ़ घंटे पहले वहाँ पे पहुँच जाते हो। तो आपने क्या करना है, माइंड को एक्टिवेट करना है। कैसे एक्टिवेट करोगे? आपने आ, टेबल्स याद कर, कर लेने हैं, ठीक है। टे, टेबल्स अपने माइंड में कैलकुलेट करना है, जैसे दो एकम दो, दो दूनी चार, ठीक है, बीस तक कर लो, फिर दो का स्क्वायर से लेके आप दस का स्क्वायर, फिर क्यूब, इस तरीके से। और उसके बाद आप जो डीआई के फॉर्मूले हैं वो भी लिख लिख के याद कर सकते हैं, गुणा, मल्टीप्लाई, मतलब ठीक है, भाग, कुछ भी दे सकते हो बाहर। उससे क्या होगा, आपका माइंड एक्टिवेट होगा। जब आप बाहर से ही माइंड एक्टिवेट करके जाओगे तो अंदर आपके जो 20 मिनट माइंड एक्टिवेट करने में लगने थे वो नहीं लगेंगे। और आप टाइम मैनेजमेंट में मैं आपको बता रहा हूँ, गारंटीड आप 10 मिनट पहले अपना एग्जाम अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लोगे। टिप्स नंबर आठ, डू और do not. आपको एग्जाम में बैठ के पहले क्या करना है और क्या नहीं, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप बाहर से माइंड एक्टिवेट करके गए हो, फिर भी आपको पहले डाटा इंटरप्रिटेशन और पैराग्राफ भूल के भी नहीं करना है। डाटा इंटरप्रिटेशन और पैराग्राफ ये डिपेंड करेगा कि आपको ए सीरीज आ रही है, B series, D D series, जो मर्जी आ रही है, उसमें हो सकता है पहला ही क्वेश्चन डीआई का हो, तो कभी भी आपने पहले डीआई नहीं करना है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टाइम मांगता है। आपका माइंड पूरी तरीके से एक्टिवेट होना चाहिए। और जो पैराग्राफ है वो डायरेक्ट नहीं आएगा कि आपने पहले पहला पैराग्राफ पढ़ा और उसमें से आपने छांट के आंसर निकाल दिया। वो आपको एनालाइज करना होगा क्योंकि उसकी डीप नॉलेज उसमें पूछी जाती है। तो आपने कभी भी भूल के भी डाटा इंटरप्रिटेशन और पैराग्राफ पहले नहीं करना है, क्योंकि ये अकेले ही 15-20 मिनट आपके खा जाएँगे और 20 मिनट अगर आपके गए तो आपको यही डर लगेगा कि नहीं टाइम कम है, टाइम कम है। उसकी वजह से आप कोई भी क्वेश्चन अच्छे से नहीं कर पाओगे। जहां आपने 40 क्वेश्चन ठीक करने थे वहां पे आप 35 भी ठीक नहीं कर पाओगे। टिप्स नंबर 9 और बहुत important, do not revise before four hour of exam. आपने एग्जाम से चार घंटे पहले कुछ भी नहीं रिवाइज करना है, कुछ भी नहीं पढ़ना है। कुछ लोगों की आदत होती है कि बस में जा रहे हैं एग्जाम देने, किताब खोली है और रट रहे हैं, रट रहे हैं, रट रहे हैं। आप, आपको मैंने पहले भी बताया ना, आप जब रेस की तैयारी करते हो, आप फॉर एग्जांपल आपकी चार घंटे बाद रेस है और उससे चार घंटे पहले आप भाग रहे हो, बहुत भाग रहे हो, बहुत प्रैक्टिस कर रहे हो। जब आपकी रेस शुरू होगी तब तक आप पूरी तरीके से थक जाओगे और वहां पे आप भाग ही नहीं पाओगे। तो आपने क्या करना है, एग्जाम से चार घंटे पहले बिल्कुल छोड़ दो, अपने माइंड को बिल्कुल फ्री रखो, अपनी किताबों से बिल्कुल फ्री रखो, क्योंकि आपने जो पढ़ा है आपने दस साल पहले भी पढ़ा होगा, वो, वो भी आपको याद आ जाएगा जब आपके सामने एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, आप इजीली उसको सॉल्व कर लोगे। इसलिए आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है चार घंटे पहले। टिप्स नंबर दस ये है बिलीव इन योरसेल्फ। अपने ऊपर आप विश्वास करो, एनालाइज करना अपने आप को। जब आप वापस आओगे या आए होंगे पहले तो आपने क्या किया होगा, दस क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका आपको लगा कि ये तो हो ही नहीं सकता और बाद में वही होता है। तो ये हमारा ह्यूमन माइंड है, हमें नेगेटिविटी की ओर ज़्यादा ये खींचता है। इसलिए अपने माइंड को आपने पॉजिटिव रखना है, अपने ऊपर विश्वास करना है, क्योंकि अगर हमने रट्टे में कोई चीज़ पढ़ी है और वो हमारे सामने आ जाती है, पहली ही नज़र में आपको लगा कि ये है तो उसका आंसर वही है, लेकिन हम अपना आंसर बाद में चेंज कर लेते हैं, ये नहीं है ये हो सकता है। तो ये आपने बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपने डीप स्टडी की है फिर आप अपने दिमाग के हिसाब से चलो, अगर आपने डीप स्टडी नहीं की है तो आपको जो फर्स्ट चांस में ही सही लग रहा है उसी की ओर आपने जाना है और उसी को टिक करना है। हंड्रेड परसेंट आप सफल होगे। I hope आपके लिए मेरी ये वीडियो लाभदायक रहेगी और आप इसी बार जेआरएफ क्रैक करोगे। Thank you, thanks for watching.